Hello students, welcome again to learn with dritiman. Hindi व्याकरण के अंतर्गत हमारा टॉपिक मुहावरे और लोकोक्तियों का चल रहा है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि RBSE की बुक से ही हम लोग मुहावरे और लोकोक्तियों को कर रहे हैं। तो एक भी मुहावरा और लोकोक्तियां जो भी कराई जा रही हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे ही कंप्लीट हो जाते हैं हिन्दी व्याकरण के टॉपिक, एक एक करके इनका हम टेस्ट लेंगे, जिससे पता लग जाएगा कि आप लोगों की तैयारी जो है वो कितनी अच्छी चल रही है। देखिए, इन बुक से बाहर जो है वो कुछ भी नहीं आता है और बार-बार इसी चीज़ को बोला भी जाता है, तो आप बिल्कुल भी इसे इग्नोर ना करें, ठीक है। कि मुहावरे हैं, लोकोक्तियां हैं, ये तो हम कर ही लेंगे, क्योंकि जब चार ऑप्शन आते हैं तो हमेशा ही दो ऑप्शन में हम क्या रह जाते हैं, ठीक है, कि कौन सा आंसर जो है वो सही होगा। तो यदि आपने यहाँ पर सही याद ही कर लिए हैं तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है किला फतेह करना। किला फतेह करने का अर्थ है कि जब हम किसी कार्य में सफलता हासिल कर लेते हैं, वो भी कोई मुश्किल कार्य हो, उसमें सफलता हासिल कर लें तो इसका अर्थ होता है कि हमने तो किला फतेह ही कर लिया। खाल खींचना। अब खाल खींचने का अर्थ क्या है कि खाल तो नहीं खींची जाती है, लेकिन जब बहुत मारा जाए, बहुत पीटा जाए तो कहा जाता है कि तेरी तो क्या खाल ही खींच लूंगा, ठीक है। अक्सर कह दिया जाता है, गांव में कहते ही हैं ऐसे कि तुम्हारी तो खाल ही खींच ली जाएगी, यानी बहुत ही पिटाई होगी, तो तुम ये कार्य जो है वो सही करो। खाट पकड़ लेना, इसका अर्थ होता है कि जब कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाता है तो उसके लिए कह देते हैं कि उसने तो बहुत ही दिनों से खाट पकड़ ली, यानी बहुत बीमार पड़ गया। खरी खोटी कहना, बहुत ही बुरा कहना या भला बुरा कहना। खाक छानना, अब खाक छानने का अर्थ है कि मारे मारे फिरना। निरुद्देश्य भटकना, यानी कि बिना किसी उद्देश्य या लक्ष्य के जब इंसान इधर उधर भटक रहा होता है तो क्या है, खाक छानना। इसका अर्थ होता है मारे मारे फिरना। तो ये आपको याद रखना है, खाक छानने का अर्थ क्या है, मारे मारे फिरना। खेत रहना, अब खेत रहने का अर्थ है कि युद्ध में मारे जाना, ठीक है। तो अब ये लोगों, ये जो मुहावरा है जो कि खेत रहना, इसका मीनिंग जो है वो एग्जाम में कंफ्यूज करेगा। बिल्कुल यही याद कर लो, खेत रहने का अर्थ है कि युद्ध में मारा जाना। खाक में मिलना, खाक में मिलना कि बिल्कुल ही नष्ट हो जाना। खून खौलना, खून खौलने का अर्थ है कि बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाना। खून पसीना एक करना, तो खून और पसीना एक करना, इसका अर्थ है बहुत ज्यादा परिश्रम करना, कठोर परिश्रम करना।
ख्याली पुलाव पकाना, ख्याली पुलाव यानी कि ऐसे ही कुछ भी कल्पनाएँ जो है वो गढ़ना, कोरी या व्यर्थ कल्पनाएँ करना। खून का घूंट पीकर रह जाना, तो खून का घूंट तो कोई नहीं पीता है, पानी का पीते हैं, ठीक है। तो खून का घूंट पीकर रह जाना, इसका अर्थ है कि बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है और चुपचाप उस गुस्से को सहन कर लिया, इसका अर्थ है कि खून का घूंट पीकर रह जाना। खरी खरी सुनाना, जैसे कि खरी खोटी कहना, उसका अर्थ था कि भला बुरा कहना, और खरी खरी कहना, खरी खरी कहने का अर्थ क्या है, बिल्कुल क्लियर कर देना, साफ साफ कहना। खून सूखना, खून सूखने का अर्थ है डर जाना, भयभीत हो जाना। जब किसी चीज से डर जाते हैं तो क्या हो जाता है, खून सूखना, इसका अर्थ दिया जाता है भयभीत होना। खटाई में पड़ना यानी कार्य में व्यवधान आना। जब किसी कार्य के बीच में रुकावट आ जाती है तो कहते हैं कि यहाँ तो क्या हो गया, या तो खटाई ही पड़ गई, खटाई पड़ना। खिचड़ी पकाना यानी गुप्त योजना बनाना। जब तीन चार लोग ग्रुप में कुछ बातें कर रहे होते हैं और किसी को सुनाई ना दे तो वो कहता है कि ये लोग तो पता नहीं क्या खिचड़ी पका रहे हैं, क्या गुप्त योजना बना रहे हैं। गंगा नहाना, किसी कठिन कार्य को पूर्ण करना। अब कहते हैं कि हमारा ये कार्य हो गया है तो अब हम गंगा नहाएँगे, यानी हमारा जो कार्य है वो बहुत कठिन था और ये पूरा हो गया, तो इसका मुहावरा बनेगा गंगा नहाना। गड़े, गड़े मुर्दे उखाड़ना, पुरानी बातें करना। तो जरूरी नहीं है कि मुहावरे का अर्थ ही पूछा जाए आपसे, ये अर्थ जो है वो दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इसका सही मुहावरा क्या बनेगा। गड़े मुर्दे उखाड़ना, इसका अर्थ है पुरानी बात करना। देखिए देखने में तो ये चीजें सुनने में बहुत आसान लगती हैं, लेकिन एग्जाम टाइम में यही चीज जो है वो डिफिकल्ट जब हो जाती हैं जब हमने इनको बिल्कुल ही नहीं पढ़ा होता है। गले मरना यानी कि जबरदस्ती कार्य जो है वो सौंप दिया जाना, कि हमने, कि उसने तो मेरे ही गले मर दी ये चीज और मुझे बोल दिया कि ये कार्य जो तुम्हें ही करना है। गागर में सागर भरना, थोड़े शब्दों में बहुत कुछ कह देना। गागर में सागर भरना, अब एक गागर में पूरा सागर तो नहीं भरा जा सकता, तो इसका अर्थ क्या है कि थोड़े शब्दों में ही बहुत बड़ी बात कह दी। मुहावरा बनेगा गागर में सागर भरना। गाजर मूली समझना, भाई उसने तो मुझे गाजर मूली ही समझ रखा है, यानी कि गाजर मूली की तरह ही जिस तरीके से खाने के साथ गाजर मूली एक्स्ट्रा होती है, इसी तरीके से बिल्कुल मामूली समझ लेना, तुच्छ छोटा समझ लेना, ठीक है, गाजर मूली समझना। गाल बजाना, गाल बजाने का अर्थ है बढ़ चढ़कर बातें करना। गाल बजाना का अर्थ है बढ़ चढ़कर बातें करना। तो देखिए इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पर क्या है, इंपॉर्टेंट जो है वो ये है खरी खोटी कहना।
और इसके अलावा ख्याली पुलाव पकाना, खरी खरी सुनाना, ये इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद करिएगा। खेत रहना, अचानक से पूछ लिया जाए मुहावरे का अर्थ क्या है, खेत रहना, बिल्कुल नहीं बता पाएँगे जब पढ़ा ही नहीं है। तो युद्ध में मारे जाने को बोलते हैं खेत रहना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। गुड़ गोबर करना, यानी बना हुआ कार्य जो है वो बिगाड़ देना। गुड़ गोबर करना कि कार्य जो है वो बिगाड़ दिया। गिरगिट की तरह रंग बदलना, जिस तरीके से गिरगिट जो है वो क्षण भर में अपना रंग बदल देता है, यानी अवसरवादी होना कि इस अवसर में, जिस अवसर में इंसान का फायदा हो रहा हो उसी अवसर का हो जाना, यानी अवसर का मौका, जो मौका है वो ढूंढना और अपना काम बना लेना। तो कहते हैं कि तुम तो गिरगिट की तरह ही रंग बदल देते हो, जैसा कार्य चल रहा होता है उसी में अपना फायदा ढूंढ लेते हो। गांठ बांधना, गांठ बांधना कि ये तो बात जो है वो गांठ ही बाँध लो, बहुत अच्छे से याद कर लो, ठीक है। ये मुहावरे जो हैं इनको याद कर लो, इनको अच्छे से गांठ बाँध लो कि ये एग्जाम में आपके आएँगे, स्थायी रूप से याद रखना। गांठ पड़ना, अब देखिए गांठ बांधना और गांठ पड़ना, ठीक है। गांठ पड़ना का अर्थ है कि द्वेष का स्थायी होना, किसका, द्वेष या घृणा जो होती है उसका स्थायी होना, कि गांठ पड़ना। और गांठ बांधने का अर्थ है कि बहुत ही अच्छे तरीके से उस चीज को याद कर लेना। गूदड़ी का लाल होना, गरीबी में भी गुणवान होना। गूदड़ी जो है वो किसकी होती है, गरीबों की ही होती है, ऐसा कहा जाता है, क्योंकि अमीरों के तो गद्दे होते हैं। तो गुदड़ी यदि लाल हो जाए मतलब गरीबी में भी गुणवान होना। गंगा नहाना, यानी कि किसी मुश्किल कार्य को करने के बाद कहते हैं कि गंगा नहाने चलते हैं। दायित्व से मुक्ति मिलना, अक्सर कह देते हैं कि बेटी की शादी के बाद इंसान गंगा नहाने जाता है, यानी उसने अपनी जो जिम्मेदारी है पूरी कर ली है, अब उससे वो मुक्ति मिल गई है। गाल फुलाना, गुस्सा होना। अभी हमने देखा था गाल बजाना, गाल बजाना यानी बढ़ चढ़ कर बात करना, और गाल फुलाना इसका अर्थ है कि गुस्सा होना। घोड़े बेचकर सोना, घोड़े बेचकर कौन सोता है भाई, निश्चिंत होकर सो गए, उसका अर्थ है कि घोड़े बेचकर सोना, ठीक है। घोड़े बेचकर सोना मुहावरे का अर्थ है निश्चिंत होकर सोना। घुटने टेकना, घुटने टेकने का अर्थ है हार मानना। घी के दिए जलना, अब घी के दिए जो हैं वो दीपावली पर जलाए जाते हैं। क्यों जलाए जाते हैं? क्योंकि बहुत खुशी होती है, इस वजह से खुशियाँ मनाने के लिए घी के दिए जलाए जाते हैं।
घड़ों पानी पड़ना यानी कि लज्जित होना। घड़ों पानी पड़ना का अर्थ है शर्मिंदा होना, लज्जित होना। घर फूंक कर तमाशा देखना, अपना नुकसान होने पर भी क्या करना, मौज करना। अब कुछ होते हैं अनाड़ी जो कि घर को फूकने के बाद भी तमाशा देखते हैं, क्या खुद का ही नुकसान करते हैं और फिर उसमें मजे लेते हैं। घाट घाट का पानी पीना, स्थान स्थान का क्या होना, अनुभव होना, एक्सपीरियंस होना। आप कहते हैं कि मैंने तो घाट घाट का पानी पिया है, यानी कि मुझे तो इतनी ज्यादा नॉलेज है, इतना अनुभव है। घास काटना, बिना गुणवत्ता कार्य करना, कि क्या कर रहे हो, घास काट रहा हूँ। तो असली की घास काट रहा है वो बात ठीक है, लेकिन अच्छे से मकान में बैठकर और फिर भी घास काट रहे हो, इसका अर्थ है कि बिना फिजूल जो कि कार्य नहीं है, जो कि अच्छा कार्य नहीं है, गुणवत्तापूर्ण कार्य नहीं है, उसको कर रहे हैं, ठीक है। बिना गुणवत्ता कार्य करना यानी घास काटना। घाव हरा होना, भूला दुख दर्द याद आना, यानी कि पहले जो परेशानी हुई थी, दुख या पीड़ा हुई थी, वो दोबारा से यदि याद आ जाए तो क्या है, घाव जो है वो क्या हो गए, हरे हो गए। घर बसाना, इसका अर्थ है कि विवाह कराना। चींटी के पर निकलना, अब चींटी के पर कैसे निकलेंगे भाई, मृत्यु के दिन जो है वो समीप आ गए। चींटी के पर निकलने का अर्थ है मृत्यु के दिन समीप आना। चल बसना, कि वो तो चल बसे, यानी उनकी मृत्यु जो है वो हो गई। चैन की बंसी बजाना, चैन की बंसी बजाने का अर्थ है कि मौज करना। चोली दामन का साथ होना यानी बहुत निकटता होना। चिकना घड़ा होना, अब कोई व्यक्ति किसी के ऊपर कोई फर्क ही नहीं पड़ता है तो कह दिया जाता है कि ये तो चिकना घड़ा है, यानी पानी डालो और फिर पानी जो है वो बिल्कुल सीधा नीचे आ जाएगा, नहीं रुकेगा, यानी बेशरम होना, कुछ भी असर न होना। चांदी का जूता मारना, अब चांदी का जूता जो है वो कैसे मारा जाएगा, जब इंसान रिश्वत लेता है, घूस लेता है, तो मुहावरा होता है चांदी का जूता मारना। इसको आपको याद करना है, चांदी का जूता मारना, ठीक है। तो दो, दो तीन बार इसको यहीं पर बोलिए कि चांदी का जूता मारना का अर्थ है घूस या रिश्वत लेना, चांदी का जूता मारना, घूस रिश्वत लेना। चार चांद लगाना, शोभा में क्या करना, वृद्धि करना। चादर से बाहर पैर पसारना, कि इनकम तो कम है और खर्च ज्यादा है, तो चादर से बाहर पैर पसारना, इसका अर्थ होता है आय से ज्यादा खर्च करना। चूना लगाना यानी नुकसान करना। चार दिन की चांदनी होना, अब चार दिन की चांदनी का मतलब है चांदनी होती है तो अच्छा ही होता है, यानी सुख तो मिला है लेकिन बहुत क्षण भर का, अल्पकालीन। चूड़ियां पहनना, चूड़ियां पहनने का अर्थ है कि कायरता दिखाना। नेक्स्ट है चारों खाने चित्त होना, अब बिल्कुल बुरी तरह से जब पराजित हो जाता है तो उसका मुहावरा बनता है चारों खाने चित्त होना, कि अब तो कुछ भी नहीं बचा, पूरी तरह से ही हार चुका है। चंगुल में फंसना, पकड़ में आना, जब कोई पकड़ में आ जाता है कि अब तो आप मेरे चंगुल में फंस गए। चक्की पीसना, चक्की पीसना यानी ये तो कई बार आप लोगों ने सुना है मुहावरा कि चक्की पीसना, जेल की सजा भुगतना। चिकना देख फिसल पड़ना, किसी के रूप या धन पर लुभा जाना। जैसे ही चिकना देखा और आप फिसल गए, तो इसका अर्थ क्या है कि किसी का रूप देखा, धन देखा तो क्या लुभा जाना। चित्त उचटना, मन ना लगना। चित्त यानी मन, और जब ये उचट जाता है तो मुहावरा बनता है चित्त उचटना, अर्थ है मन ना लगना। छक्के छुड़ाना यानी बुरी तरह हराना। छठी का दूध याद आना, संकट में पड़ना। छाती पर मूंग दलना, अब छाती पर मूंग कौन दलता है? कि साथ में जो रह रहा है संगी साथी और वो परेशान करे तो क्या कहेंगे? छाती पर मूंग दलना, साथ रहकर परेशान करना। छप्पर फाड़ कर देना, बिना परिश्रम बहुत देना। छाती पर पत्थर रखना यानी कि कष्ट सहन करना, धैर्य पूर्वक कष्ट सहन करना। छाती पर सांप लौटना, इसका अर्थ है लोटना, लौटना नहीं लोटना, ईर्ष्या करना। छांव तक ना छूने देना, समीप न आने देना, कि तेरी तो छांव ही मेरे ऊपर ना पड़े, यानी बिल्कुल नजदीक ना आ पाओ। छांव तक न छूने देना, समीप न आने देना। छठे छठे फिरना, ये कि वो तो इधर उधर तितर बितर है, छठे छठे ही फिर रहा है, यानी दूर दूर रहना। छठे क्षमा से आना, छठे क्षमा से यानी कि छह माह में आ जाना, यानी बहुत कम आना, कभी कभी आना। छठे क्षमा से आना, कभी कभी आना। छप्पर पर फूस ना होना, जब छप्पर है एक तो गरीब है और फूस भी नहीं है उसके ऊपर भी, तो क्या है, कुछ ज्यादा ही गरीब है, अत्यंत गरीब होना। छाती ठोकना, कठिन कार्य हेतु प्रतिज्ञा करना, कि छाती ठोक कर बोलते हैं कि इस कार्य को हम करने की प्रतिज्ञा लेते हैं। मुहावरा है छाती ठोकना, कठिन कार्य हेतु प्रतिज्ञा करना। छींकते नाक काटना, कि कोई बात स्टार्ट ही हुई है कि उसने तो क्या कर दिया, उस छोटी सी बात पर ही दंड दे दिया, छींकते ही नाक काट दी। जले पर नमक छिड़कना, पहले से ही जला हुआ है और उस पर नमक और छिड़क दी जाए तो दर्द ज्यादा होगा, तो दुखी व्यक्ति को और दुखी करना। देखिए मुहावरे जो होते हैं इनको आप सेंटेंस में प्रयोग करेंगे, वाक्य में प्रयोग करेंगे तो ये आपको एग्जाम टाइम में बहुत इजी लगेंगे। जान हथेली पर रखना, मृत्यु की परवाह ना करना।
जहर का घूंट पीकर रह जाना, कड़वी बात सहन करना। जहर उगलना यानी कड़वी बातें कहना। जी तोड़कर काम करना, बहुत परिश्रम करना, ठीक है, बहुत परिश्रम करना। जान पर खेलना यानी कि बहुत ही साहसी कार्य करना। जिंदा मक्खी निगलना, अब जिंदा मक्खी को कौन निगलता है? कोई नहीं निगलता है, लेकिन क्यों कहा गया है मुहावरा? स्पष्ट दिख रहा है और कि अन्याय हो रहा है, लेकिन फिर भी उसको सहन कर रहे हैं। तो ऐसा कब होता है? जिंदा मक्खी निगलना। जी चुराना यानी उस कार्य से स्वयं को क्या कर लेना, अलग कर लेना। जहर उगलना, बहुत ही बुरी बातें कहना, अपमानजनक बातें कहना। जड़ काटना यानी बिल्कुल ही नष्ट कर देना। जमीन आसमान एक करना, सभी उपाय करना। जमीन आसमान एक करना, सभी उपाय करना। जमीन आसमान का अंतर, बहुत भारी अंतर। देखिए, जमीन आसमान एक करना, सभी उपाय करना, और जमीन आसमान का अंतर क्या है? बहुत बड़ा अंतर है। कहाँ जमीन है और कहाँ आसमान है, बहुत ज्यादा अंतर है। जान के लाले पड़ना, अब तो प्राण संकट में ही पड़ गए तो कहेंगे जान के लाले पड़ना। जूतियां चाटना, जूतियां कौन चाटता है? जो क्या करता है, चापलूसी करता है। जंजाल में पड़ना यानी बहुत संकट में, मुश्किल में, परेशानी में पड़ जाना। जलती आग में कूदना, जलती आग में कूदने का अर्थ है जानबूझकर विपत्ति में पड़ना। जिंदगी के दिन पूरे करना, मृत्यु के दिन समीप होना। अब तो जिंदगी के दिन जो पूरे कर लिए हैं तो इसका अर्थ क्या है कि मृत्यु के दिन समीप होना। इसी तरीके से था कि चींटी के पर निकलना। जिल्लत उठाना, अपमानित होना। जिल्लत उठाने का अर्थ है अपमानित होना। जी छोटा करना, हृदय के उत्साह में कमी, कि ऐसा कहते हैं कि बिल्कुल भी जी को छोटा मत करो। इसका अर्थ है कि अपना जो कॉन्फिडेंस है उसको कम मत करो। तो जी छोटा करना यानी कि उत्साह में कमी करना। जूठे हाथ से कुत्ता न मारना। अब देखिए ये एक और आ गया मोस्ट इम्पोर्टेंट, जूठे हाथ से कुत्ता न मारना, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है। अत्यधिक कंजूस होना, जब बहुत ही ज्यादा कंजूस होता है इंसान तो बोलते हैं जूठे हाथ से कुत्ता ना मारना, ठीक है, इसको आपको याद करना है। झंडा गाड़ना यानी अधिकार करना। टांग अड़ाना, बाधा डालना। टेढ़ी उंगली से घी निकालना, कठोरता से काम निकालना। टेढ़ी खीर होना, कठिन काम। अब इन दोनों को आप अच्छे से देख लीजिए।
कि टेढ़ी खीर होना यानी कि ये तो टेढ़ी ही खीर है, बहुत ज्यादा मुश्किल काम है। और टेढ़ी उंगली से घी निकालना यानी कठोरता से काम निकालना, ठीक है, याद करना है आपको, टेढ़ी उंगली से घी निकालना, कठोरता से काम निकालना। टेढ़ी खीर होना बहुत मुश्किल काम, कठिन कार्य होना। झूठे हाथ से कुत्ता न मारना, अत्यधिक कंजूस होना। टोपी उछालना यानी अपमानित करना। टका सा जवाब देना, साफ साफ मना कर देना कि मुझसे तो नहीं होगा। टका सा मुंह लेकर रह जाना, लज्जित होना। अब इन दोनों को अच्छे से देखना है आपको। टका सा जवाब देना यानी साफ साफ मना कर देना, टका सा मुंह लेकर रह जाना यानी छोटा सा मुंह लेकर रह जाना। और कब रहेंगे? जब वो इंसान जो है लज्जित हो, लज्जित होना। टक्कर लेना यानी मुकाबला करना। टस से मस ना होना, अपने इरादे से ना हटना। ठीकरा फोड़ना, ठीकरा कि उसने तो अपना ही ठीकरा मेरे ऊपर फोड़ दिया, कि जो सब कुछ आरोप था वो तो मेरे ऊपर ही लगा दिया, दोष लगाना, आरोप लगाना। ठोड़ी पर हाथ धरे बैठना, चिंतामग्न बैठना। ठोड़ी पर हाथ धरे बैठते हैं तो इसका मतलब है कुछ सोच रहे हैं, चिंतामग्न बैठना। ठकुर सुहाती बातें करना, ठकुर सुहाती बातें करना, चापलूसी करना। ठगा सा रह जाना, किंग कर्तव्य विमूढ़ होना। डींग हाँकना, अरे वो तो डींग ही हाँकता रहता है सारे दिन, व्यर्थ गप्पे लगाना। डकार जाना, किसी को वस्तु जो है वो हड़प ली, वो तो डकार ही गया मेरी वस्तु को, किसी की वस्तु हड़प लेना, डकार जाना। डंका बजना, प्रभाव होना, अब तो इस पूरे मोहल्ले में उसका ही डंका बजता है, मतलब उसी का प्रभाव है। डंके की चोट कहना, भाई हम तो डंके की चोट पे इस बात को कह रहे हैं, ठीक है, खुले आम कह रहे हैं। डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना, अब डेढ़ चावल की खिचड़ी जो है वो तो पक नहीं सकती है, लेकिन बहुत सारे लोगों की मीटिंग में एक इंसान जब बहुत ही अलग राय दे, सबसे अलग राय दे, तो डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाना। ढाई दिन की बादशाहत करना, यानी ढाई दिन थोड़े टाइम के लिए ही क्या बहुत ज्यादा ऐशो आराम मिलना। ढिंडोरा पीटना, अति प्राचीर, अति प्रचारित करना। अब क्या था, डंका बजना यानी उसका प्रभाव होना, और ढिंडोरा पीटना यानी अति प्रचारित करना। ढोल में पोल होना, अब ढोल है और उसमें भी पोल, तो क्या है, सारहीन होना, सारहीन होना। तलवे चाटना, अब ये वही है चापलूसी वाला कि खुशामद करना। तिल का ताड़ करना, ये तिल यानी छोटा सा होता है और उसका बना दिया ताड़, ठीक है, तो छोटी सी बात को क्या करना, बढ़ाना। तूती बोलना, अब देखिए यहाँ पर भी आ गया तूती बोलना का अर्थ है प्रभाव होना, और डंका बजाना का अर्थ भी है प्रभाव होना। तलवार के घाट उतारना, मार देना। तितर बितर होना, अलग अलग हो जाना। तख्ता उल्टा, सरकार बदल जाती है तो क्या कहते हैं, तख्ता उलट गया। तेली का बैल होना, तेली का बैल जो है वो हर समय क्या करता रहता है, काम करता रहता है, तो हर समय काम में जुटे रहना।
तेवर चढ़ना यानी बहुत ही गुस्सा आना। तह तक पहुंचना, कहाँ तक पहुंचना? बिल्कुल अच्छे से बात का ठीक से पता लगाना। तो आज हम यहाँ तक ही करते हैं, काफ़ी हो गए हैं। आप लोगों को इसको रीड करने में भी मुश्किल होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.